चलिए शुरुआत करते हैं आज की न्यूज़पेपर की। हम एडिटोरियल के साथ में दो महत्वपूर्ण एडिटोरियल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। पहला जो एडिटोरियल है हमारा वो है कार्डियक संबंधी बच्चों की जो बीमारियां होती हैं, हृदय से संबंधित रोग, खासकर उनको बचपना में ही जब लग जाता है, उनके इलाज के लिए भारत सरकार की तरफ से कौन-कौन सी सुविधाएं प्रोवाइड की जा रही हैं और पूरे देश भर में यदि हम देखें तो कितने अस्पताल बनाए गए हैं हृदय संबंधी देखरेख के लिए, महिलाओं की देखरेख के लिए, कितने सारे बच्चों के ऊपर एक डॉक्टर है हमारे यहाँ पर। और वहीं यदि हम तुलना कर लें विकसित देशों की और भारत की, तो दोनों के बीच में कितना गैप है, इसको यहाँ पर समझाने की कोशिश की गई है। सेकंड वाला जो आर्टिकल है वो बेंगलुरु में जो समस्याएं आ रही हैं, जैसे कि मान के चल लीजिए फ्लड आया है, यहाँ पर बाढ़ आई है, बाढ़ की समस्या से हम कैसे निजात पा सकते हैं, इसके कई सारे उपाय बताए गए हैं। जैसे कि टाइम टाइम पर हमको नालियों की सफाई करना है, अवैध तरीके से जो लोग रह रहे हैं और उसके चलते चलते जो जल जमाव हो रहा है, जल भराव हो रहा है, उनको हमें क्लियर करना है। इसके अलावा जो वेटलैंड है बेंगलुरु के, उन वेटलैंडों से जो इंक्रोचमेंट होते जा रहा है धीरे धीरे, जो दलदल भूमि हुआ करती थी वहाँ पर लोगों ने अपने घर बसाना चालू कर दिए हैं, बड़े बड़े फ्लैट बनाए जा रहे हैं, उनको हम सबको कम करना, अपनी जो वेटलैंड है उनको बचाना है। इसके साथ ही साथ में सबसे ज़्यादा फोकस किया गया है करप्शन के ऊपर में, कैसे करके हम करप्शन को रोक सकते हैं ताकि आने वाली जितनी भी समस्याएं हैं उनसे निजात पाया जा सके। दो महत्वपूर्ण एडिटोरियल हैं, इनको हम डिस्कस करेंगे। ढाई सौ शब्दों में जो हमें आंसर लिखना रहेगा तो क्वेश्चन हमसे पूछा जाएगा, India lacks a complete paediatric cardio care service. Bharat में संपूर्ण बाल चिकित्सा, जिसको हम कार्डियो देखभाल कहते हैं, इस प्रकार की सेवाओं का अभाव है। इसको लेकर के आपको दो सौ पचास शब्दों में आंसर को लिखना है। यदि हम आपके बच्चों को ये कहेंगे कि आपके बच्चे को हृदय संबंधी रोग हो सकता है, हार्ट डिफेक्ट हो सकता है, तो ये काफ़ी चिंता वाली बात हो जाती है पेरेंट्स के लिए। ठीक है, तो ये और भी ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो जाती है जब कोई बच्चा उसको टाइम में ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता है due to lack of paediatric cardiac care, क्योंकि हृदय संबंधी केयर हमारे देश में अवेलेबल बहुत कम है। और यदि आप देखोगे ना तो किसी राज्य में है, किसी राज्य में नहीं है। जहाँ पर ज़्यादा जनसंख्या है वहाँ पर ज़्यादा ये सुविधाएं होना चाहिए, जहाँ पर ज़्यादा केसेस आ रहे हैं हृदय संबंधी बीमारियों के वहाँ पर ज़्यादा हॉस्पिटल बनाओ, ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टरों की डिप्लॉयमेंट करना चाहिए। तो इस प्रकार की यहाँ पर हमको कमी दिखाई देती है। विकिनिटी, ठीक है, विसिनिटी का मतलब होता है आसपास।
और एक जो वर्ड आया है यहाँ पर पेडियाट्रिक, ठीक है, मतलब पेडियाट्रिक मतलब होता है बच्चों से संबंधित, बच्चों की चिकित्सा से रिलेटेड। अब हम बात कर रहे हैं कॉग्निशियल हार्ट डिसीज़ की, जिसको शॉर्टकट में सी एच डी कहा जाता है। मतलब हम बात कर रहे हैं हृदय संबंधी रोगों की, जिसको Centre for Disease Control and Prevention C D C Atlanta U S स्वीकार करता है the most common congenital disorder, जो रिस्पॉन्सिबल है अट्ठाईस percent of the all congenital birth defect. जन्म के टाइम में ही जो डिफेक्ट आ जा रहा है बच्चे में, ठीक है। यहाँ एक वर्ड आया है कॉग्निशियल, मतलब होता है जन्मजात, जन्म से ही कोई चीज़ डिफेक्ट हो जाना। अट्ठाईस परसेंट रीजन तो यही एक बीमारी है। एंड अकाउंट्स फॉर छः से लेकर के दस percent of all Indian infant deaths in India. ठीक है, इंडिया का सिनारियो ऐसा कहता है कि हर सौ में से छः से दस बच्चे, हर सौ में से छः से दस बच्चे इस बीमारी के चलते चलते इनकी डेथ हो जा रही है। और इसका जो इलाज करते हैं उनका कहना है time to time medical intervention होना चाहिए। यदि ऐसा होता है तो हम पचहत्तर प्रतिशत बच्चों की जान बचा सकते हैं और उनको नॉर्मल लाइफ दे सकते हैं। अब बात करें यदि हम कार्डियोवास्कुलर डिसीज़ की, तो इसके लिए भारत में किसी भी प्रकार की कोई नेशनल पॉलिसी नहीं है ताकि इस बीमारी का हम ट्रीटमेंट कर सकें, खास करके बच्चों में। तो ज़्यादातर जो नंबर है ना ट्रीटमेंट के बाहर ही हो जा रहे हैं बच्चे। बहुत सारी बड़ी तादाद में बच्चे ऐसे हैं जो कि इस बीमारी का उनको इलाज ही नहीं मिल पाता है। ऐसा अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि एक लाख से भी ज़्यादा बच्चे keep getting added to the existing pool of children awaiting surgery. अब आप सोच लीजिए कितने ऐसे बच्चे हैं जो कि सर्जरी के लिए इंतज़ार करते रहते हैं हार्ट से संबंधित। एक एक बताया जा रहा है paediatric cardiac society of India, इसके अनुसार कहना है कि prevalence of congenital cardiac anomalies, मतलब कि जन्म के टाइम में हृदय संबंधी जो विकृतियां हैं वो हर हर सौ में से एक बच्चे में दिखाई दे रही हैं हमारे यहाँ। जब समस्या इतनी बड़ी है तो हमें भी उसका निजात निकालने की आज के टाइम में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। या फिर एस्टिमेशन लगाया जा रहा है कि जो दो लाख बच्चे हैं हर साल सी एच डी की बीमारी लेकर के पैदा होते हैं और केवल पंद्रह हज़ार उनमें से ऐसे हैं जिनको हम इलाज कर पा रहे हैं, ट्रीटमेंट कर पा रहे हैं। और ये ट्रीटमेंट भी बड़े बड़े अस्पताल में होता होगा, बड़े बड़े लोग ही इतना एफोर्ड कर पाते होंगे इतने बड़े बड़े इलाज को, ऑपरेशन को। कम से भी कम तीन परसेंट बच्चे ऐसे हैं जो कि कॉम्प्लेक्स डिफेक्ट जहां हमें दिखाई दे रहा है और उनको ज़रूरत है कि हमें सर्जरी करना पड़ेगा, तब जाके बच्चा जी पाएगा। लेकिन बताया जा रहा है पच्चीस सौ operation can be performed each year, मात्र पच्चीस सौ ऑपरेशन ही हमारे देश में हो पा रहे हैं। A case in point is the premier All India Institute of Medical Sciences where infant are wait listed till दो हज़ार छब्बीस फॉर कार्डियक सर्जरी। बड़ी बड़ी संस्थाएं आप देखोगे जहां पर बच्चे आने वाले साल में एक साल, दो साल, तीन तीन साल तक इंतज़ार कर रहे हैं, तब जा कर के वहाँ पर उनका इलाज हो पा रहा है। अब हम बात कर लेते हैं किस प्रकार से निराशाजनक स्थिति बन रही है जो कि ग्राउंड रियलिटीज़ है। यहाँ एक वर्ड यूज़ किया गया है परसेप्शन। परसेप्शन मतलब होता है अनुभूति। अनुभूति मतलब कि किसी भी चीज़ को हम अपनी इंद्रियों के द्वारा जो समझ रखते हैं, या फिर आप आपका एक स्पेशल जो दृष्टिकोण रहता है, राय या मत रहता है, उसको बोलते हैं परसेप्शन। परसेप्शन। तो एक रिटायर्ड हेल्थ से रिलेटेड ब्यूरोक्रेट थी, उनका कहना था कि देखिए ज़्यादा से ज़्यादा निगलेक्ट एंड लिटिल इम्प्रूवमेंट हुआ है चाइल्ड हेल्थ केयर में। ठीक है, इस क्षेत्र में हम निगलेक्ट कर देते हैं बच्चों को, थोड़ा सा ही इम्प्रूवमेंट हुआ है चाइल्ड हेल्थ केयर में, because creating a comprehensive paediatric cardiological cardiological care service is usually considered economically unviable. हम इतना ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाए हैं, थोड़ा सा ही प्रगति हो पाई है, क्योंकि जो कार्डियक सर्विस होती है इसका इलाज बहुत महंगा होता है। इसी के चलते चलते ना तो हम बच्चों की जान बचा पा रहे हैं और ना ही इस सेक्टर में किसी प्रकार का इम्प्रूवमेंट हमको दिखाई दे रहा है। It is resource intensive, यहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा पैसा खर्च करने की ज़रूरत है। डॉक्टर चाहिए, हॉस्पिटल चाहिए, सारी फैसिलिटीज़ चाहिए, मशीनें चाहिए, and require infrastructure investment that politician and policy maker choose to evade. इसी के चलते चलते तो पॉलिसी मेकर इतना ध्यान नहीं देते, पॉलिटिशियन भी इतना ध्यान नहीं देते कि इतना सारा पैसा हम क्यों खर्च करेंगे, रहने दो, कोई ज़रूरत नहीं है, कम में काम चलाओ।
बताया जा रहा है कि बाईस हॉस्पिटल और पचास से भी कम सेंटर हैं हमारे इंडिया में with infant and neonatal cardiac service, जहां पर इस प्रकार से जो नवजात शिशु है और नवजात के टाइम में जो कार्डियक सर्विस प्रोवाइड करी जाती है, ऐसे मात्र बीस बाईस हॉस्पिटल है और मात्र पचास सेंटर है हमारे देश में। और जियोग्राफिक या भौगोलिक रूप से आप ये देखोगे, ये जो सेंटर है ना पूरे देश भर में बराबरी से नहीं फैले हैं। ऐसा नहीं है कि हर राज्य में एक एक सेंटर मिल गया है, ऐसी कोई बात नहीं है। दो हज़ार अठारह कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट की रिपोर्ट कहती है एम्स की, इसने हाईलाइट किया है कि किस प्रकार से साउथ इंडिया में सत्तर परसेंट सेंटर बनाए गए हैं। ज़्यादातर जो सेंटर हैं वो लोकेटेड हैं इस रीजन में with a lower burden of C S D. अब आप सोचिए, जहाँ पर बीमारी कम है वहाँ पर सेंटर ज़्यादा बनाए गए हैं, तो फिर कैसे करके हम इस बीमारी को हैंडल कर पाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर यदि हम देखें तो केरला के पास, Kerala has eight centres offering neonatal cardiac surgeries for an estimated साढ़े चार लाख एनुअल चाइल्ड बर्थ। अब आप खुद सोच लीजिए कि केरला में आठ सेंटर बनाए गए हैं जो कि हृदय संबंधी सर्जरी करने का काम करते हैं। अंदाज़ा लगाया जा रहा है कितना, साढ़े चार लाख एनुअल चाइल्ड बर्थ। अब बात कर लीजिए आप ज़्यादा पॉपुलेशन वाले कुछ राज्य हैं जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार, जहां पर एनुअल चाइल्ड बर्थ हो रहा है अड़तालीस से लेकर के सत्ताईस लाख। अड़तालीस लाख बच्चे जन्म ले रहे हैं उत्तर प्रदेश में और बिहार में जन्म ले रहे हैं सत्ताईस लाख बच्चे, जबकि केरल में साढ़े चार लाख बच्चों का ही जन्म हो रहा है, लेकिन सेंटर वहाँ पर ज़्यादा है। Do not have a centre capable of performing neonatal cardiac survey. अब आप देख सकते हैं कि यहाँ एक भी इस प्रकार का सेंटर नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं कि कितने डॉक्टर कितने बच्चों के ऊपर अवेलेबल हैं। हम बात कर लें यदि छह सौ ज़िलों की, जिनकी जनसंख्या है एक दशमलव चार billion population, there are only दो सौ पचास पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट अवेलेबल। ठीक है, एक दशमलव छः बिलियन के ऊपर मात्र दो सौ पचास पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट हमारे देश में अवेलेबल है। हमारे देश में डॉक्टर और जो पेशेंट का रेशो है, अनुपात है, वो बहुत कम है। One abysmal one for half a crore population, मतलब कि आधी करोड़ जनसंख्या के लिए एक डॉक्टर है हमारे यहाँ पर। आप सोच सकते हैं कि डॉक्टर और पेशेंट के बीच में हमारा कितना ज़्यादा गैप है। डॉक्टरों की संख्या आप बढ़ाओगे तो वो बेहतर सेवाएं प्रोवाइड कराएंगे और इलाज भी सस्ता होगा। इसलिए इस रेशो को, इस गैप को भरना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अब हम बात बात करें according to the Annals of Pediatric Cardiology Journal, एक पत्रिका है किसकी, यूनाइटेड स्टेट की, दो हज़ार नौ सौ छियासठ पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट थे दो हज़ार उन्नीस में। रेशो ऑफ वन पर उनतीस हज़ार एक सौ छियानवे पॉपुलेशन। आप क्या देख रहे हो, दो हज़ार उन्नीस का डाटा क्या कह रहा है, उनतीस हज़ार एक सौ छियानवे। इतने सारे क्या हैं, पेशेंट है या फिर पॉपुलेशन है, इसमें एक है। और हमारे यहाँ पर क्या देख रहे हो आप, आधी करोड़, एक बटे दो करोड़ जनसंख्या के ऊपर एक डॉक्टर है हमारे देश में। आप तुलना कर लीजिए अब यहाँ पर। वहीं जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, पंजाब, उड़ीसा, ठीक है, यूपी और बिहार के अलावा हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर हायर सी एच डी बीमारी का बर्डन है, but do not have paediatric cardiologist in government sector. लेकिन जो सरकारी हॉस्पिटल है वहाँ पर आप देखोगे ना, यहाँ पर कोई भी पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट मौजूद नहीं है। तो यहाँ पर आप देखोगे चार पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट हैं for thirty eight Delhi government hospital. Delhi के लगभग चालीस सरकारी अस्पताल हैं, जिसमें से मात्र चार ही पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट काम कर रहे हैं। आज के टाइम में आप देखोगे जयपुर, रायपुर, कोयम्बटूर, मदुरई, भुवनेश्वर, इसके अलावा Palwal, Indore are on the map of paediatric cardiac care but largely in the private sector. यहाँ पर इलाज तो ज़रूर हो रहा है, लेकिन कहाँ जाना पड़ेगा आपको, प्राइवेट हॉस्पिटल में जाना पड़ेगा। और प्राइवेट हॉस्पिटल में जाएंगे तो आपका खर्चा कितना बढ़ जाएगा आप अच्छी तरह से जानते हैं। एक रीज़न एक और ये हो जाता है गरीबी, ठीक है, गरीबी के चलते चलते भी जो बच्चे हैं, महिलाएं हैं, इलाज नहीं करवा पाती हैं। हम देख रहे हैं कि डॉक्टरों की कमी है, सर्जन की कमी है, और जो क्रिटिकल केयर सेंटर है भारत में वो भी कम है। इसके बाद लास्ट का जो रीज़न बन जाता है वो आ जाता है गरीबी को लेकर के। इसी के चलते चलते क्या होगा, यदि मेरा बच्चा हृदय से संबंधित किसी रोग से प्रभावित है तो मुझे अपने राज्य में नहीं मिल रहा है तो मुझे दूसरे राज्य में लेकर के उसको जाना पड़ेगा। कितना टाइम लग जाता है, हर चीज़ कितना व्यर्थ जाता है, यहाँ पर आप समझ सकते हैं। तो समस्याएं आप देख चुके हैं। एक तो हम इसको अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, दूसरी बात हम इसको एक्सेस भी नहीं कर पा रहे हैं। ये सब दिक्कतें पीडियाट्रिक सर्विसेज में हमको दिखाई दे रही हैं। इसके अलावा यदि आप कहीं किसी बड़े से हॉस्पिटल में भी चले जाओगे, प्राइवेट हॉस्पिटल में, तो जो क्रूशियल इक्विपमेंट रहते हैं उनकी अवेलेबिलिटी भी बहुत कम आपको दिखाई देगी, जो कि इसेंशियल होते हैं diagnosis of heart disease in unborn.
बच्चा आपका पेट में है, उस टाइम में भी आपको यदि कोई चीज़ पत का पता लगाना है तो इस प्रकार की सुविधाएं भी हमारे यहाँ पर मौजूद नहीं होती हैं। तो एक समस्या और ये है, यहाँ पर अवेयरनेस की कमी है, ठीक है, कि सी एच डी बीमारी क्या है, उसके पहले से क्या लक्षण हो सकते हैं, हमें क्या अपने खान पान पर ध्यान देने की ज़रूरत है, कैसी लाइफ स्टाइल होना चाहिए, कौन सी गोली दवाइयाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सारी बातों का बिल्कुल भी लोगों को जानकारी में नहीं रहता है। अब हम बात कर रहे हैं जो गर्भधारणी महिलाएं रहती हैं उनकी देखभाल से संबंधित, उनकी देखभाल मतलब प्रसव से पहले ही उनकी देखभाल किस प्रकार से हो रही है हमारे देश में। चाइल्ड हार्ट फाउंडेशन है एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो काम करता है सिलीगुड़ी में, जालंधर में, दिल्ली में, ठीक है। इसने कुछ बातें कही थी जैसे कि ऐसे बच्चे जो कि सी एच डी की बीमारी से जूझ रहे हैं, has been saying the need for fetal echocardiography, ठीक है, इनको ज़रूरत पड़ती है किसकी, फेटल इकोकार्डियोग्राफी की। डिटेक्शन ऑफ कॉग्निशियल एनोमलीज, जन्म के टाइम में यदि कोई बीमारी को हमें पकड़ना है तो ये जो डॉक्टर होते हैं उनका कहना है antenatal detection of congenital anomalies is crucial for neonatal care and management. तो ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पहलू रहता है कि हमें बीमारी को शुरू में ही पकड़ना है। जो नियोनेटल केयर है और मैनेजमेंट है उस टाइम में सबसे ज़्यादा ही महत्वपूर्ण हो जाता है। लेकिन जैसे कि एक्यूरेट हार्ट हेल्थ असेसमेंट, इसको आप देख नहीं सकते हो किसके माध्यम से, अल्ट्रासोनोग्राफी के माध्यम से। यदि कोई बच्चा महिला के पेट में है उस टाइम में आप जो कॉग्निशियल डिफेक्ट हैं, ठीक है, जन्मजात जो उसमें विकृति आ सकती है, उसको मात्र आप अल्ट्रासोनोग्राफी करा करके बिल्कुल भी पता नहीं करा सकते हैं। इसके लिए फेटल इकोकार्डियोग्राफी किया जाता है प्रेग्नेंट वुमन का, जिनकी उम्र है, जिनका जो बच्चा है वो अठारह से लेकर के चौबीस वीक का होता है। इनको अलाउ किया जाता है ताकि बेटर विजुअलाइजेशन मिल सके उसके स्ट्रक्चर की, उसके फंक्शन की। मतलब बच्चे का जो हृदय है उसका स्ट्रक्चर कैसा है, फंक्शन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसके लिए क्या कराया जाता है, फेटल इकोकार्डियोग्राफी कराया जाता है। और इसके लिए बच्चा होना चाहिए अठारह से लेकर के चौबीस सप्ताह का। अब कुछ कुछ प्रोग्राम भी हैं जैसे कि केरला का हृदयम फॉर लिटिल हार्ट्स, जिसका उद्देश्य है हमें अर्ली डिटेक्शन करना है, मैनेजमेंट करना है, सपोर्ट देना है बच्चे को जो कि सी एच डी की बीमारी से ग्रसित हैं, या फिर तमिलनाडु चीफ मिनिस्टर की जो कम्प्रहेंसिव हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है जो कि ऑफर करती है फ्री में स्पेशलाइज्ड सर्जरी को। इस प्रकार की सुविधाएं पूरे भारत भर में फैलाने की हमको ज़रूरत है। नेशनल हेल्थ प्रोटेक्शन स्कीम, जिसको हम आयुष्मान भारत बोल रहे हैं, ऐसा एक्सपेक्टेशन लगाया जा रहा है कि जो फाइनेंशियली असिस्ट कर रही है दस करोड़ गरीब फैमिली की, but has still to take off, लेकिन ये उतनी ज़्यादा कारगर नहीं है। So far Maharashtra, Karnataka, Gujarat, Andhra Pradesh है अपारेंटली गुड गोइंग। इसके बाद वाला जो एडिटोरियल है वो हम डिस्कस करने वाले हैं, बेंगलुरु से रिलेटेड ये आर्टिकल लिखा गया है। हाल ही में हम देखे हैं कि बेंगलुरु बाढ़ से कितना ज़्यादा प्रभावित रहा था, तो क्या बाढ़ की समस्या को हम करप्शन के माध्यम से ख़त्म कर सकते हैं? यहाँ पर कई सारे आरोप प्रत्यारोप लगाए जाते हैं। बेंगलुरु में बाढ़ आई थी, कोई कह रहा है कि माइग्रेट लेबर के चलते चलते ऐसा आया है, कोई नेताओं को आरोप नेताओं के ऊपर आरोप लगाते रहता है। तो इस प्रकार के आरोप और प्रत्यारोप यहाँ पर लगाए जा रहे हैं। तो फ्लड यहाँ पर ख़त्म हो चुकी है। आज के टाइम में सब अपने घर द्वार की साफ़ सफाई में लगे हुए हैं, ठीक है। पानी ने मिट्टी लेकर आया था बहा करके, जो सड़कों में धूल उड़ा करती थी, आज के टाइम में उस धूल को पानी बहा करके लाया, आपके घर के सामने जमा कर दिया। लोग उसको भी साफ़ सफाई में लगे हुए हैं। तो आप देखोगे इंडिविजुअल स्ट्रगल कर रहा है उसके घर को क्लीन करने के लिए, ठीक है। इस सिल्ट जमा हो गई है रोड के ऊपर के, जिसको पानी बहा करके लेकर के आया था। और आप ये देखोगे जो एयर उड़ा करती थी, आज के टाइम में वो नाली को, धूल धक्कड़ को चोक कर रही है। तो जो वेरियस एनालिसिस किए जाते हैं आज के टाइम में बेंगलुरु की फ्लड को लेकर के, वो रेनफॉल से ज़्यादा और भी ज़्यादा नुकसान होने वाला। कई सारे जो एनालिसिस किए गए हैं उनका कहना है कि आने वाले टाइम में ये तो कम नुकसान हुआ, इससे भी ज़्यादा नुकसान बेंगलुरु को हो सकता है। ऐसा अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि यहाँ पर एक हज़ार एम एम पर एनम की वर्षा हो सकती है, ठीक है। मतलब प्रतिवर्ष सालाना, एनम का मतलब होता है सालाना, सालाना यहाँ पर बारिश कितनी हो सकती है, एक हज़ार एम एम हो सकती है। आज के टाइम में कितनी होती है, साढ़े छः सौ एम एम पर एनम हो रही है।
अब आप देखोगे शहर अनप्लैंड है, ओवर क्राउडेड ग्रोथ हो रही है, ठीक है। इसी के चलते चलते हमने जो ग्रीनरी है उसको डिस्ट्रॉय कर दिए हैं, टैंक्स एंड वेटलैंड्स को भी हमने समाप्त कर दिए हैं। तो कैसे करके हम इस समस्या से निपट पाएंगे आने वाले टाइम में? तो एक बात तो क्लियर ये हो गई है कि जो सिटी इतनी ज़्यादा कंजेस्टेड हो गई है, इससे हमें निजात पाने की ज़रूरत है। ज़्यादा से ज़्यादा हमें ट्री की प्लांटेशन करना पड़ेगा, वेटलैंड को सेव करना है, ठीक है। इवन रिक्लेम देम, आप उनको रिक्लेम करिए वेटलैंड को। ऐसा नहीं कि आपने यदि उसके ऊपर कब्जा कर लिया है तो वेटलैंड ख़त्म ही हो गया है। डीसिल्ट ड्रेन, जो ड्रेनेज है, नाले हैं, नालियाँ हैं, उनमें यदि माल जमा हो गया, मलबा जमा हो गया है तो उसको आप टाइम टाइम पर खाली कर लीजिए। जो सीवर हैं उनके साइज़ को हमें बड़ा करने की ज़रूरत है। इसके अलावा जो पेवमेंट बनाए गए हैं, रास्ते बनाए गए हैं पैदल चलने वाले की, उनको आप क्या करेंगे, डी कॉन्क्रीटाइज करिए। And stop the clogging of waterways. Waterways में जो जल जमाव हो जा रहा है, जल भराव हो जा रहा है, उसको आप क्या कर दीजिए, फ्री कर दीजिए विथ अनसेग्रीगेटेड गार्बेज, क्योंकि आपका जो कचरा है ना वो अनसेग्रीगेटेड है, आप उसका निस्तारण ही नहीं कर पा रहे हैं। आगे बताया जा रहा है स्टेट गवर्नमेंट ने हाल ही में अनाउंसमेंट किया था कुछ टफ मेजर हम उठाने वाले हैं, जैसे कि डिमोलिशन ऑफ अनऑथोराइज्ड इंक्रोचमेंट, ठीक है, जो कि बाधा डाल रही थी ड्रेनेज स्ट्रीम स्ट्रीम्स में हमारे सिटी में, लेकिन बाद में सरकार को इससे पीछे हटना पड़ा। सरकार कह रही थी ये जो इतना ज़्यादा चोक हो जा रही हैं नालियाँ ना, इसका कारण है गलत तरीके से लोगों का बसना, अवैध रूप से इंक्रोचमेंट जो होते जा रहा है, शहर में अतिक्रमण होते जा रहा है, ये भी एक रीजन है इस सब का। लेकिन देख लीजिए आज के टाइम में प्लानिंग ऐसी हो गई है कि ये जो ड्रेन्स हैं, नाले हैं, इनको हम डाइवर्ट कर देंगे to avoid already built up areas, ठीक है, ताकि हमारे एरिया में जो इस प्रकार की घटनाएं घटित हो रही वो यहाँ ना घटित होके दूसरी जगह होगी, इसलिए हमें ड्रेन का मुंह ही मोड़ देते हैं। लेकिन ये कोई सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि ये जो नेचर है ना, will carry on inundating, inundating मतलब जो जलमग्न होता है encroachment, until people abandon them of their own volition. Volition, volition का मतलब होता है इच्छा शक्ति।
इसका मतलब ये हो गया कि देखिए सरकार ये जो कदम उठा रही है ये कोई परमानेंट समाधान नहीं है, क्योंकि लोग जब अपनी मर्जी से उनको छोड़ नहीं देंगे, जब तक ये जगह को आप छोड़ नहीं दोगे तब तक कि प्रकृति इस प्रकार का अतिक्रमण करते रहेगी, क्योंकि आप खाली ड्रेनेज का डायरेक्शन चेंज कर दे रहे हो तो इससे कोई ख़ास असर नहीं पड़ने वाला। अब आप ये देखोगे हर कोई ब्लेम करता है favourite villain villain to blame, from builder mafia से लेकर के माइग्रेंट लेबर को, from the lack of spatial planning से लेकर के uncontrolled violation of building by laws and corruption. कोई कहता है कि जो बिल्डिंग आपने बनाए है ये कानून के अनुसार नहीं है, कोई कहता है बिल्डर की इसमें गलती, कोई कह रहा है कि बिल्डर माफिया की गलती है, कोई कह रहा है कि माइग्रेंट की गलती है, माइग्रेंट वर्कर की गलती। तो कहीं ना कहीं से लोग एक दूसरे को विलन मानते रहते हैं। हर कोई डिक्राइज कर रहा है करप्शन को लेकर के। डिक्राइज करना मतलब निंदा करना करप्शन को लेकर के, लेकिन चुपचाप इसको सहते जाता है। ठीक है, इसके पीछे क्या रीज़न है? इसके पीछे रीज़न है डर का। मैं यदि खुलासा कर दूंगा इस करप्शन का तो ये मेरे को छोड़ने वाला नहीं है, इसलिए सरकार को सबसे पहले मेरी सुरक्षा करना पड़ेगा। मैं यदि सरकार के लिए विसिल ब्लोअर का काम कर रहा हूँ, मैं यदि कोई जज हूँ, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि करप्शन के खिलाफ जो आवाज़ उठा रहा है, सबसे पहले तो गवर्नमेंट को उसको प्रोटेक्शन देना पड़ेगा, तब जाकर के वो जो काम कर रहा है और भी ज़्यादा उसको उत्साह मिलेगा। इसके अलावा कुछ कुछ ऐसे ही कदम आपको उठाने की ज़रूरत है, जैसे कि कुछ कुछ ऑफिसर हैं, आपको कोई ऐसा कदम उठाना है कि वो फर्जी केसेस ना बनाएं। ठीक है, फर्जी किसी में करप्शन का केस ला ला के ला ला के अपना फाइल भरते जा रहे हैं, इस प्रकार की घटनाएं बिल्कुल भी घटित नहीं होना चाहिए। एक समस्या यहाँ पर आ जाती है डेफिनेशन को लेकर के, परिभाषा को लेकर के, कि आखिर भ्रष्टाचार आप बोलोगे किसको। ठीक है, तो भ्रष्टाचार की हमारी संकीर्ण परिभाषा है। सरकार सरकारी सिस्टम में यदि कोई घूस ले रहा है उसी को हम भ्रष्टाचार बोलेंगे। यदि वहीं प्राइवेट की बात आ जाती है तो उसके लिए किसी प्रकार का नियम कानून उतना ज़्यादा मजबूत हमारे देश में नहीं है। इसी के चलते चलते कई सारे जो लोग हैं इस दोष से बच जाते हैं। तो सरकारी सेवकों द्वारा यदि कोई भ्रष्ट काम किया जा रहा है कानूनी तौर पर तो उसको हम भ्रष्टाचार बोलेंगे। अब चूंकि निजी भ्रष्टाचार का अपराधीकरण नहीं होता है, इसलिए कई सारे सरकारी कामों को हम क्या काम कर देते हैं, निजी एजेंटों से करवाते हैं, उनको आउटसोर्सिंग कर देते हैं, जो सरकार के भीतर अपराध में अपने सहयोगों की ओर से हैंडलिंग फीस जमा करते हैं कि लाओ अब हम तो कर रहे हैं सरकार की तरफ से काम, हमें आप दे दो, मतलब बीच का व्यक्ति वो बन जाता है।
इसका एक इलाज बताया जा रहा है कि हम ई गवर्नेंस कर देते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कंप्यूटर में हम अपना काम करेंगे, ठीक है। तो लेकिन आप खुद सोच लीजिए, आप एक पटवारी के पास में जाते हैं, अब आपने काम ऑनलाइन तो कर दिया है कि हर काम ऑनलाइन करेगा, लेकिन जब उसी के साइड में एक जो हेल्पर बैठा हुआ है वो आपका काम बिना घूस लिए नहीं कर रहा है, काम तो ऑनलाइन हो रहा है, तो फिर आपका जो ई गवर्नेंस का सिस्टम है ना, फिर से फेल हो जाता है। तो आप टैकल कैसे करोगे? हमें विश्व से कुछ सीखने की ज़रूरत है, ठीक है। तो जो पॉलिटिशियन लोगों ने नेटवर्क बना के रखा है, जिसमें ब्यूरोक्रेट शामिल है, प्राइवेट सेक्टर शामिल है, रेगुलेटर शामिल है, ठीक है, इनको काफ़ी मुश्किलें जाने वाली हैं हैंडल करने के लिए। तो हमें क्या क्या करने की ज़रूरत है? पहले नंबर की बात यह है, हमें रेगुलर रेगुलरली असेसमेंट करना पड़ेगा, इवोल्यूशन करना पड़ेगा, किनका? ऑनगोइंग एंटी करप्शन मेजर्स का। एलिमिनेट करना पड़ेगा possibility of declaring false victories. काम के लिए आप करप्शन को ख़त्म करने के लिए जिन अधिकारियों को आप लगाए हो उनकी टाइम टाइम पर आप असेसमेंट करिए, एवोल्यूशन करिए। और एक बात ये है कि फॉल्स विक्ट्रीज नहीं होना चाहिए, इसका भी हमें ध्यान रखना है। सेकेंड नंबर की बात ये है तो जो विसिल ब्लोवर होते हैं, जो कि आपको गुप्त जानकारी प्रोवाइड कर रहे हैं, उनको प्रोटेक्शन आप करिए। Assures honest citizen, politician, bureaucrat and जजेस ऑफ the protection, इन सबको आप प्रोटेक्शन दीजिए जो कि करप्शन को ऊपर उठाने का काम कर रहे हैं। फाइनली बात कही जाती है कि कोई, देखिए हम चाह रहे हैं कि परिवर्तन आएगा, कोई भी लिमिट आपकी सफल नहीं होगी यदि लीडरशिप में ही कोई व्यक्ति कपटी बैठ जा बैठा है, करप्शन वाला लीडर बैठा है। तो ये काम कोई अकेला नेता नहीं कर सकता है। इसमें सरकारी, गैर सरकारी जो सेक्टर वाले क्षेत्र हैं, उच्च श्रेणी के व्यक्तियों का हमें एक नेटवर्क बनाना पड़ेगा। लोकतंत्र में जो परोपकारी करने वाले तानाशाह हैं, अब आप सोच रहे हो कि वो अपने आप में चेंजेस हो जाएंगे, तो ये आपकी गलत बात है, ठीक है। ऐसे नेताओं को बदलना, नए नेताओं को का उदय करना, ये सब हमारे हाथ में निर्भर है। इसके बाद हम the Hindu की पहली खबर देखेंगे। तो the Hindu की पहली खबर आई है गर्भपात के अधिकारों को लेकर के, ठीक है। एक महिला ये है जिसकी शादी हो चुकी है और एक महिला ये है जिसकी शादी अभी नहीं हुई है, वो लाइव इन रिलेशनशिप में रह रही है। इसको भी सुप्रीम कोर्ट ने मान्यता दे दी है, ठीक है। अब ये मैरिड वुमेन है, चौबीस हफ्ता का यदि भ्रूण हो गया है तो वो गर्भपात करा सकती है। वहीं यदि कोई लड़की प्रेग्नेंट हो गई है, उसके चौबीस हफ्ते का भ्रूण हो गया है, बच्चा हो गया है, अब वो चाहती है गर्भपात मैं कराऊं। गर्भपात कराने के कई सारे रीज़न हो सकते हैं। बच्चे को समस्या है, महिला को समस्या है, या फिर हो सकता है उसका रेप हुआ था, इसके चलते चलते उसको गर्भपात कराना पड़ जा रहा है। ऐसी बहुत सारी समस्याएं हैं। तो यहाँ पर पहले क्या नियम कानून चलता था, यदि कोई सिंगल लड़की है तो वो गर्भपात कराने के लिए उसको बस चक्कर ही काटते रहता है, उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल काम हो गया था। आज के टाइम में सुप्रीम कोर्ट ने इक्कीस साल पुराना जो जजमेंट था उसको क्या कर दिया है, इक्यावन ईयर ओल्ड जो कर्ब लगा था कि वो सिंगल वुमेन एबॉर्शन नहीं करवा सकती है, उसको सुप्रीम कोर्ट ने पलट दिया है। इसको लेकर के ये न्यूज़ आई है। तो सुप्रीम कोर्ट का ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण निर्णय है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि किसी महिला की वैवाहिक स्थिति को उसे अनचाहे गर्भ गिराने के अधिकार से वंचित नहीं कर सकती। उसकी शादी हुई है या उसकी शादी नहीं हुई है, इस आधार पर आप उसको गर्भपात कराने से रोक नहीं सकते, ये उसकी मर्जी है। तो एकल और अविवाहित महिलाओं को भी चौबीस सप्ताह में इस कानून का फ़ायदा उठाकर के गर्भपात कराने का अधिकार है। एक और महत्वपूर्ण फैसला यहाँ पर सुनाया गया है मैरिटल रेप को लेकर के। अब हो सकता है कि पति पत्नी के बीच में बन नहीं रही थी, पत्नी को ऐसा लगने लगा कि पत्नी पति रेप कर रहा है, ठीक है, उसकी इच्छा के विरुद्ध, तो ऐसी कंडीशन में भी पत्नी अपना गर्भपात करा सकती है। सुप्रीम कोर्ट गर्भपात को लेकर के गुरुवार को सुनाए गए अहम फैसले में कहा, पति द्वारा किए जाने वाला दुष्कर्म, जिसको मैरिटल रेप कह रहे हैं, इसकी दशा में भी चौबीस सप्ताह की तय सीमा में पत्नी को ये छूट है कि आप क्या करा सकते हैं, गर्भपात करा सकते हैं। Medical termination of pregnancy act के अंतर्गत इसे शामिल हमें करना चाहिए। ये अधिकार उन महिलाओं के लिए राहतकारी होगा जो अनचाहे गर्भ को जारी रखने को विवश है कि हम नहीं चाह रहे हैं फिर भी हमें प्रेगनेंसी रखना पड़ रहा है। इसकी कहानी हम एक बार आपको और भी बता चुके थे। पहले जब कभी ये न्यूज़ में आया था तो एक महिला थी, वो गई थी कोर्ट में केस लगाने के लिए कि देखिए मेरे साथ ऐसी ऐसी समस्या है, मैं अपने बच्चे मैं अपना गर्भपात कराना चाहती हूँ, लेकिन मुझे इसके लिए इजाज़त नहीं मिल पा रही है। तो पच्चीस साल की एक अविवाहित युवती थी, वो लाइव इन रिलेशनशिप में रहती रही होगी, प्रेग्नेंट हो गई, फिर दोनों के बीच में रिलेशन अच्छे से मतलब अनबन हो गई होगी, तो उनने बोली कि मैं गर्भपात कराऊंगी, लेकिन उसको मेडिकल बोर्ड की तरफ से क्या कर दिया गया था, मना कर दिया गया था। पच्चीस साल की एक अविवाहित युवती थी, इसने याचिका दायर करी। उसने कोर्ट से चौबीस सप्ताह के गर्भ को गिराने की इजाज़त मांगी थी। हाई कोर्ट ने उसको इजाज़त नहीं दी थी। ठीक है, ये युवती सहमति से सेक्स के चलते गर्भवती हुई थी। उसने शीर्ष कोर्ट से गर्भपात की इजाज़त देने की गुहार लगाते हुए कहा कि वो पांच भाई बहनों में सबसे बड़ी है, उसके माता पिता किसान हैं, उसके पास अपनी आजीविका चलाने के इंतजाम नहीं है, इसलिए वो पेट में पल रहे बच्चे का पालन पोषण करने में असमर्थ है। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं यूनेस्को से संबंधित, जिसका फुल फॉर्म है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. ये एक विशेषज्ञता वाली एजेंसी मानी जाती है यूनाइटेड नेशंस की, जिसका उद्देश्य है विश्व में पीस और सिक्योरिटी को इंश्योर करना, बढ़ावा देना। किसके माध्यम से? इंटरनेशनल कोऑपरेशन के माध्यम से in education, art, science and culture. तो यहाँ पर इसके बारे में पूरी तरह से बता दिया जाता है कि क्या ये काम करती है। ये प्रमोट करती है पीस और सिक्योरिटी को। इसके लिए क्या करेगी वो? कोऑपरेशन करेगी एजुकेशन में, आर्ट में, साइंस में, कल्चर में, सब देशों के साथ में सहयोग करती है। यूनेस्को की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पैंतालीस में as the successor to the League of Nations. पहले लीग ऑफ नेशंस हुआ करता था, उसके बाद यूनेस्को आया। International Committee on the Intellectual Cooperation. फिर इसके मेंबर की बात करें तो एक सौ तिरानवे देश इसमें शामिल हैं, ग्यारह इसके एसोसिएटेड मेंबर हैं, as well as partners in the non governmental, inter governmental and private sector. कई सारे सदस्य यहाँ पर बैठते हैं, ठीक है, गैर सरकारी संगठन के। इसके अलावा इंटर गवर्नमेंटल के और प्राइवेट सेक्टर के लोग भी यहाँ पर बैठते हैं। हेडक्वार्टर की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर है वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर पेरिस में। यूनेस्को का जो फाउंडिंग मिशन रहा था वो क्या था? पीस को बढ़ावा देना, ठीक, सतत विकास करना, इसके अलावा जो ह्यूमन राइट्स है उनको प्रोटेक्शन करना by facilitating collaboration and dialogue among nation, देशों के साथ में बातचीत करके सारी बातें हमें हासिल करना है। इन सबको देखते हुए पांच मेजर प्रोग्राम हैं, ठीक है, वो कौन कौन से? एजुकेशन, नेचुरल साइंस, सोशल या फिर ह्यूमन साइंस, कल्चर और कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन। इसकी जो गवर्निंग है वो किसके द्वारा की जाती है? जनरल कॉन्फ्रेंस के द्वारा। इसमें शामिल होते हैं मेंबर ऑफ स्टेट, ठीक है, सभी देशों के मेंबर इसमें आ जाते हैं, एसोसिएटेड मेंबर भी बैठते हैं, ठीक है। इसकी जो मीटिंग है वो बाई एनुअली होती है, ठीक है, बाई एनुअली होता है मतलब कि वर्ष में दो बार इसकी बैठक होती है। To set the agencies programme and budget.
कितना बजट हमें खर्चा करना है, क्या क्या इसके प्रोग्राम रहेंगे, ये सब ये सारे काम इसके अंतर्गत में आ जाएंगे। ठीक है, ये क्या है, it also elects member, ये कुछ मेंबर का भी चुनाव करती है, किसके, एग्जीक्यूटिव बोर्ड के, जो कि मैनेज करते हैं यूनेस्को के कामकाज को, और अपॉइंट अपॉइंट करते हैं एवरी फोर इयर्स में एक डायरेक्टर जनरल को, who service as UNESCO chief administrator. तो जो डायरेक्टर जनरल रहता है वो इसका चीफ एडमिनिस्ट्रेशन माना जाता है। यूनेस्को की तरफ से कुछ नियम कानून बनाए गए हैं, जैसे कि एक बना था उन्नीस सौ सत्तर में convention on the means of prohibiting and preventing the illicit traffic of cultural property. सांस्कृतिक कोई प्रॉपर्टी है, ठीक है, तो इसका आप अवैध रूप से तस्करी नहीं कर सकते हैं। उन्नीस सौ बहत्तर में एक कानून आया था protection of world culture cultural and natural heritage. फिर आया था दो हज़ार एक में universal declaration on cultural diversity. फिर दो हज़ार एक में एक और आया convention on the protection of the under water cultural heritage. दो हज़ार तीन में एक कानून आया था convention for the safeguarding of intangible cultural heritage. दो हज़ार पाँच में कानून आया था convention on the protection and promotion of the diversity of cultural expression. News की हम यदि बात करें तो यूनेस्को ने लिस्ट तैयार करी है पचास आइकॉनिक इंडियन टेक्सटाइल की। ठीक है, इसके यहाँ पर मेंशन किया गया है causes for their dwindling popularity. ठीक है, ड्विंडलिंग प्रॉपर्टी मतलब इनकी जो पॉपुलरिटी है वो सिकुड़ती जा रही है, and provide strategy for their preservation. और इनका मानना है कि इनका प्रिजर्वेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी, नहीं तो ये जो संस्कृति है, कल्चर है, धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। अब यहाँ से आप देख लीजिए क्या क्या चीज़ है, कहाँ कहाँ से है हमारे देश की टेक्सटाइल क्राफ्ट जिसको यहाँ पर कंजर्वेशन करने की बात करी जाती है। एक यहाँ यूज़ किया गया है एम्ब्रियो डेरी। एम्ब्रियो डेरी मतलब होता है कढ़ाई। तो जो टोडा कढ़ाई है सनगढ़ी तमिलनाडु की है, हिमरू हैदराबाद की है, बंधा टाई एंड डाई है कहाँ की, संबलपुर उड़ीसा की। ये कुछ कुछ टेक्सटाइल हैं जो कि यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है। इक्कीसवीं सेंचुरी की ऐसी चीज़ें जो कि हैंडमेड है, सेफ गार्डिंग करती हैं ट्रेडिशनल इंडियन टेक्सटाइल लिस्ट को।
यूनेस्को का कहना है, देखिए इस प्रकार की कलाकृतियाँ यदि भारत में बनाई जा रही हैं, एशिया में हमको कहीं भी दिखाई दे रही हैं, इनका प्रिजर्वेशन बहुत ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी है, इनको जीवित रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ता तब जाकर के फ्यूचर में सस्टेन कर पाएंगे। अब देखिए भारत में ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन इनका पार्टिकुलरली प्रॉपर इन्वेंट्री और डॉक्यूमेंटेशन नहीं हो पाता है, इसके चलते चलते ये सरवाइव नहीं कर पाती। ऐसे पब्लिकेशन जिसका उद्देश्य होना चाहिए ये जो गैप बन रहा है इस गैप को हम फुल फिल फुल फुलफिल कर सकें। Brings together years of the research on the fifty selected textile, इनके ऊपर हमें रिसर्च करने की भी ज़रूरत है। फॉरेन वाली न्यूज़ एक देख लेते हैं हम, जहां पर अमेरिका की तरफ से आठ सौ दस मिलियन डॉलर का फंडिंग प्रोवाइड किया जाएगा पैसिफिक आइलैंड को, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट ने थर्सडे के दिन अनाउंसमेंट किया है कि हम आठ सौ दस मिलियन यू एस डॉलर की न्यू फंडिंग प्रोवाइड कर रहे हैं पैसिफिक आइलैंड्स को। At his summit with President Joe Biden amid inroads by China in the strategic but sparsely populated region. अब चूंकि चाइना इस प्रकार के आइलैंड में अपनी पैठ बनाते जा रहा है, मजबूत पकड़ बनाते जा रहा है, उसको काउंटर करने के हिसाब से ये कदम उठाया गया है अमेरिका की तरफ से। तो चीन द्वारा जो घुसपैठ की जा रही है, जो प्रशांत द्वीप है, इसके लिए नए वित्त पोषण की घोषणा की गई है अमेरिका के द्वारा। वाइट हाउस का कहना है इसमें से जो छह सौ मिलियन डॉलर है ना, ये किस फॉर्म में रहेगा, दस साल का पैकेज रहेगा, ताकि क्लीन अप किया जा सके, डेवलप किया जा सके डर्टी वाटर को, to support the tuna industry, ताकि जो टूना की इंडस्ट्री है, ठीक है, टूना ये जो मछली है, इस मछली के लिए जो साफ़ सफाई का अभियान किया जाएगा, उनका कहना है कि पानी की हम सफाई करने वाले हैं। जबकि United State will also expand climate and development aid and its diplomatic presence. हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इन आइलैंड आइलैंड के साथ में, इनके नेताओं के साथ में अपना डिप्लोमेटिक रिलेशन बढ़ाएं, क्लाइमेटिक और डेवलपमेंट यहाँ पर हम करना चाहते हैं। आगे अमेरिका का कहना है, ठीक है, बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन का अनाउंसमेंट किया था कि यूनाइटेड स्टा यूनाइटेड स्टेट क्या काम करेगा, रिकॉग्नाइज करेगा कुक आइलैंड को और न्यू को सेल्फ गवर्निंग टेरिटरीज़ को, ठीक है, कि आप यहाँ पर आपकी ही सरकार है, आप किसी के, आपका यहाँ पर आप किसी का राज नहीं है। Whose foreign foreign and defence policies and currency are linked to New Zealand. लेकिन दिक्कत वाली बात यह है, इससे न्यूजीलैंड को परेशानी हो सकती है।
The step will allow the United States to increase its diplomatic footprint in the Cook Island and Niue, which have fewer than बीस हज़ार इनहेबिटेंट्स। यहाँ पर अमेरिका भी अब अपनी पकड़ को मजबूत कर रहा, जहाँ पर बीस हज़ार इनहेबिटेंट्स है, मतलब कि निवासी रहा करते हैं।